हेलो एवरीवन, मैं Gayatri how to make आप सभी का स्वागत करती हूँ और आज आपसे फिर से मैं फ़िश करी की रेसिपी लेके आई हूँ। वैसे तो फ़िश करी सभी को बनाना आती है और आज जो मैं फ़िश करी बना रही हूँ ये है राहू फ़िश। इसको किस तरह से क्लीन की जाती है इसका वीडियो भी मैंने डाल रखा है, इससे पहले की वीडियो में आप देख सकते हैं। लेकिन आज जो मैं फ़िश करी बना रही हूँ वो थोड़ा डिफरेंट तरीके से बना रही हूँ। इसमें मैंने कौन कौन से इंग्रेडिएंट लिए हैं वो भी देख लीजिएगा और रेसिपी को फुल वॉच करिएगा। रेसिपी आप लोग को थोड़ी सी भी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हर बार मेरी नॉनवेज की अलग अलग तरीके की रेसिपी रहती है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है बेल आइकन के साथ में चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि जो भी रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करूँ आप लोग वॉच कर सको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ़िश करी जो मैं बना रही हूँ उसके लिए सबसे पहले आज मैं तैयार कर रही हूँ मसाला। तो यहाँ पर मैंने लिया one and half spoon oil, उसमें डाला है काली मिर्ची, यानी कि 10-12 के आसपास काली मिर्ची है। यहाँ पर मैंने 8-10 ही लौंग लिया है। इसी के साथ इसमें दो बड़ी इलायची लिया है जिसको मैंने कूट के डाला है। और इसमें डालूंगी अब मैं ऑनियन, यहाँ चार बड़े साइज़ के ऑनियन है और दो बड़े गांठ लहसुन की है जिसको मैंने छील के डाल दिया है। यहाँ पर मैंने एक बड़ी शिमला मिर्च ली है जिसको चॉप करके डाला है। शिमला मिर्च से नॉनवेज का टेस्ट काफ़ी बदल जाता है, काफ़ी यमी लगता है। और डाला है एक चम्मच इसमें मैंने खड़ा धनिया। इन सभी को डाल के अच्छे से मिक्स करके इसको सॉफ्ट होने तक पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे। इस तरह से जो मसाला बनाते हैं ना, इसकी ग्रेवी जो बनती है ना बहुत ही आ, सॉफ्ट बनती है, एकदम स्मूथ ग्रेवी बनके तैयार होती है। यहाँ पर नमक डाला है मैंने थोड़ा सा, नमक डाल के टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालना है, सिर्फ मसाले में हो जाए इतना नमक डालना है। और अब इसमें मैं डालूंगी चॉप करा हुआ टमाटर। तो यहाँ पर मैं दो बड़े साइज़ के टमाटर ली हूँ जिसको मैंने चॉप किया है। तो यहाँ पर चॉप करे हुए टमाटर डाल देते हैं ऑनियन सॉफ्ट होने के बाद। ऑनियन सॉफ्ट हो जाएंगे, टमाटर को थोड़ा सा सॉफ्ट करेंगे और उसके बाद इसमें हम डालेंगे मसाले। तो ये जो आज मैं आपके साथ में ग्रेवी की जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ ना, ये बहुत ही डिफरेंट तरीके से है और इस तरह से ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। मसाला जो है ना वो काफ़ी फ्लेवर देता है। यहाँ पर मैंने लिया है हल्दी powder half teaspoon, coriander powder लिया है टू टीस्पून और रेड चिली पाउडर ले रही हूँ थ्री टीस्पून। तो यहाँ पर जो मसाले ले रही हूँ ना, ये मैं जो रेड चिली पाउडर लिया अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लिया है, आप चाहो तो कम ज़्यादा कर सकते हो। इन सभी को डाल के और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें मैंने डाला है हाफ टी स्पून गरम मसाला। ये होममेड गरम मसाला है, इसका रेसिपी भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ जिंजर पाउडर। तो अगर आपके पास जिंजर पाउडर नहीं है तो ऑनियन गार्लिक के साथ में आप
जिंजर पीसेस करके डाल देंगे तो ऑनियन और गार्लिक के साथ में वो भी पक जाएगा।
यहाँ पर मसाले को हम दो तीन मिनट ही पकाएँगे और दो तीन मिनट पकाने के बाद गैस को ऑफ़ कर देंगे और ये जो मसाला जो तैयार हुआ है इसको हम निकाल लेंगे प्लेट में ठंडा होने के लिए। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा ना, उसके बाद ही इसको आप मिक्सर में पीसिएगा। ज़रूरत पड़े तो थोड़ा सा पानी डाल लीजिएगा और काफ़ी आना बिल्कुल चिकना पेस्ट तैयार होता है इसका। जो हम मसाला बनाते हैं ना दूसरे तरीके से, उसमें दरदरा बनता है पेस्ट, लेकिन इस तरह से बनाते हैं ना वो बहुत ही चिकना पेस्ट तैयार होता है। यहाँ पर अब हम फ़िश को फ्राई करेंगे तो यहाँ पर मैंने लिया है ऑयल, तो दो बड़ी चम्मच ऑयल लिया है। ऑयल काफ़ी ज़्यादा लगता है तो ऑयल फ़िश में वन के जी फ़िश है तो यहाँ पर तीन, साढ़े तीन चम्मच के आसपास ऑयल लगा है। और फ़िश को हम फ्राई कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे। यहाँ पर जो फ़िश को मैंने धो के रखी थी ना, उस समय नमक और नींबू में इसको मैंने थोड़ा सा डिप करके रख दिया था, मतलब दो तीन चम्मच नींबू डाल के एक डेढ़ चम्मच नमक डाल के अच्छे से मिक्स करके रख दिया था। उसके बाद इसको मैंने वॉश नहीं करा था, जो एक्स्ट्रा पानी था वो निकाल दिया था और उसके बाद इसको मैं डायरेक्ट फ्राई कर रही हूँ। मतलब अच्छे साफ़ पानी से धोने के बाद आप नींबू और नमक में करके रख दीजिए। आप थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डाल देंगे तो अच्छा रहेगा। यहाँ पर इसको मीडियम फ्लेम पे मैं फ्राई करूँगी, ज़्यादा इसको हमको गोल्डन फ्राई नहीं करना है। और फ्राई नींबू और नमक में करने से क्या होता है, इसके जो पीसेस हैं ना वो बन जाते हैं, फैलते नहीं हैं। तो बस इस तरह से मैं इसको फ्राई कर लूँगी मीडियम फ्लेम पे। फ़िश को फ्राई करते समय अगर आप ज़्यादा ही इसको क्रिस्पी फ्राई करके, फ्राई करने वाली जो रहती है ना फ़िश खाते हैं जो फ्राई करके, तो अगर उस तरह से करना चाहते हैं तो आप इसमें है ना कढ़ाई में नमक डाल दीजिए। तो इससे क्या होता है कि कढ़ाई पे फ़िश चिपकती नहीं है और काफ़ी क्रिस्पी फ्राई होती है। लेकिन हम बना रहे हैं सब्जी तो थोड़ा बहुत हल्का बहुत चिपकेगी ना तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो ग्रेवी में मिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इसको मैंने पलट दिया है और ये हल्का बिल्कुल लाइट गोल्डन फ्राई करना है मुझे, ज़्यादा इसको क्रिस्पी फ्राई नहीं करना है। और फ़िश फ्राई किस तरह से बनाई जाती है उसकी रेसिपी भी मैंने अपने चैनल पे डाल रखी है, आप जाके देख सकते हैं कि किस तरह से आप फ़िश को फ्राई करके और फिर सर्व कर सकते हो, सभी को खिला सकते हो। तो यहाँ पर देखिए फ़िश फ्राई हो गई है तो बस मैं निकाल लेती हूँ और निकाल के इसमें मैंने डाल दिया बचे हुए तेल में गरम मसाले का जो फूल होता है और पत्ता होता है वो डाल दिया है। साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ, यहाँ पर डाल रही हूँ मैं थोड़ी सी मेथी दाना, यानी कि वन टीस्पून के आसपास यहाँ पर मैंने मेथी दाना डाला है। मेथी दाने से क्या होता है, इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आ जाता है। और मतलब आप ये मत सोचिएगा कि कड़वा लगेगा या मेथी दाना पकेगा नहीं, बहुत जल्दी पक जाता है और टेस्ट काफ़ी बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है। तो बस यहाँ पर मेथी दाना डाल के और अब इसमें डाल देंगे हम मसाला जो मैंने मिक्सर में पीस के रख लिया था। ये देखिए इस तरह से बिल्कुल सॉफ्ट, बिल्कुल मैं बता रही ना काफ़ी चिकना पेस्ट तैयार होता है। तो बस इसको अब हम आ, पका लेते हैं। वैसे तो पक चुका है लेकिन फिर भी इसका जो कलर है ना वो आएगा पकने के बाद। तो इसको मैं मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए पकाऊंगी। ज़रूरत पड़े तो आप इसमें थोड़ा बहुत पानी डाल सकते हो, वैसे पानी डालने की ज़रूरत नहीं है।
अभी इसका कलर आप देख रहे हैं येलो येलो दिख रहा है, लेकिन जब पक जाएगा ना, आप इसको मीडियम फ्लेम पे पकाइएगा बिना पानी डाले, क्योंकि पानी डालने की ज़रूरत नहीं है इसमें और काफ़ी कलर इसका चेंज हो जाता है। ये देखिए, इस तरह से इसका कलर आया, तेल छोड़ दिया है और कलर एकदम डार्क हो गया है इसका, यानी मसाला हमारा काफ़ी अच्छे से पक चुका है। तो अब इसमें हम डालेंगे ज़रूरत के हिसाब से पानी। तो ग्रेवी में जितना आपको पानी रखना है ना उतना रख सकते हैं। ये ग्रेवी जो बनी है ना, ये इधर उधर नहीं भगती है कि पानी अलग भग रहा, मसाला अलग भग रहा है, बिल्कुल पानी के साथ में ग्रेवी रहेगी। इसलिए इस तरह से जो मसाला तैयार कर करते हैं ना, उसका टेस्ट भी अलग रहता है और ग्रेवी भी काफ़ी अच्छी रहती है। तो यहाँ पर मैंने डाला है डेढ़ गिलास पानी। ना तो मुझे इसको ज़्यादा पतला रखना है ना ज़्यादा थिक रखना है, तो डेढ़ गिलास पानी काफ़ी है। ज़रूरत के हिसाब से मैं इसमें नमक डाल दूँगी, और क्योंकि नमक हम पहले भी डाल चुके हैं फ़िश में, आ, जब हमने इसको फ़िश को नींबू नमक में कर रखा था उस समय डाली थी, साथ ही हमने ऑनियन को पकाते समय नमक डाला था। यहाँ पर फ़िश डाल देती हूँ मैं, फ्राई करी जो फ़िश रखी है उसको डाल देते हैं और डाल के मीडियम फ्लेम पे इसको 10 से 15 मिनट तक पकने देंगे, क्योंकि फ़िश वैसे ही पक चुकी है फ्राई करते समय, तो ज़्यादा टाइम नहीं लेगी पकने में। तो यहाँ पर देखिए इसमें दो तीन उबाल आएगा, मतलब 10 से 15 मिनट तक पकाएंगे, ढककर पका लेंगे तो जल्दी पक जाएगी। और इसमें मैं डाल रही हूँ हाफ टी स्पून गरम मसाला, और तो यहाँ पर टोटल मैंने इसमें वन टीस्पून के आसपास गरम मसाला डाला है। हाफ हाफ टी स्पून पहले डाल चुकी थी मैं और हाफ टी स्पून अभी डाला है। मिक्स करके इसको हम पकने देते हैं। आप चाहो तो खुले में पकने दो। और ये देखिए ग्रेवी आप देख रहे हैं ना, इसकी कितनी बिल्कुल एक जैसी दिख रही है, पानी और ग्रेवी इधर उधर नहीं भग रहा है, मतलब पीसेस के साथ में ग्रेवी बनी हुई है। यहाँ देखिए इसमें मैं डाल देती हूँ धनिया पत्ती, क्योंकि ये पक चुकी है और खाने के लिए तैयार है। गरम गरम सर्व करिए चावल के साथ में, चपाती के साथ में, बहुत ही टेस्टी लगती है। इस तरह से ज़रूर बनाइएगा शिमला मिर्च डाल के। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और चैनल को बेल आइकन के साथ में सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके और आप लोग वीडियो वॉच कर सको। तो फिर मिलती हूँ, बाय बाय।